Hello dosto, स्वागत है आप सभी लोगों का फिर से हमारे ऑप्शन ट्रेडिंग के एक और नए वीडियो में। दोस्तों, अगर आप लोग ऑप्शन ट्रेडिंग करते हो या फिर अभी नए नए हो ऑप्शन ट्रेडिंग में और ऑप्शन ट्रेडिंग सीख रहे हो और ऑप्शन ट्रेडिंग से पैसा कमाना चाहते हो, तो सबसे पहले आपको कैंडल स्टिक पैटर्न और चार्ट पैटर्न को आना चाहिए। जब तक दोस्तों आप लोग चार्ट पर चार्ट पैटर्न को नहीं समझोगे तब तक आप ऑप्शन ट्रेडिंग से एक भी रुपया नहीं कमा सकते हो, बल्कि आप यहाँ पर अपना पैसा गंवा सकते हो। क्योंकि दोस्तों चार्ट पैटर्न और कैंडल स्टिक पैटर्न के सहारे ही हम लोग लाइव मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं और ट्रेडिंग से पैसा कमाते हैं। कभी-कभी कैंडल स्टिक पैटर्न बनता है तो कैंडल स्टिक पैटर्न को देखकर ट्रेड करते हैं, और कभी-कभी Trading में चार्ट पैटर्न बनता है, चार्ट पैटर्न को देखकर हम लोग समझ जाते हैं कि यहाँ से मार्केट ऊपर जाने वाला है तो हमें किस तरह से ट्रेड करना चाहिए, या फिर यहाँ से मार्केट नीचे जाने वाला है तो फिर हमें किस तरह से ट्रेड करना चाहिए। लेकिन दोस्तों चार्ट पैटर्न को सीखने से पहले आपको Trend Line Draw करना आना चाहिए। जब तक आप अच्छे से ट्रेंड लाइन को ड्रॉ नहीं कर पाओगे, ये नहीं निकल पाओगे कि सपोर्ट कहाँ है, रेजिस्टेंस कहाँ है, तो कैसे आप लोग प्रॉफिट बनाओगे। तो इसीलिए मैंने सोचा कि चार्ट पैटर्न को सिखाने से पहले मैं आपको ड्रॉ करना सिखा दूं ट्रेंड लाइन। जब तक आप Trend Line Draw नहीं कर पाओगे तो आप तब तक मार्केट में अच्छे से काम नहीं कर पाओगे। तो इसलिए मैं चलूँगा Angel One के चार्ट के ऊपर और वहाँ पर आपको Trend Line Draw करके दिखाने वाला हूँ। और दोस्तों मैंने जो कल ट्रेडिंग किया था लाइव ट्रेडिंग, तो उसमें मैंने प्रॉफिट बनाया था ट्रेंड लाइन की मदद से ही। तो वहाँ पर आप लोगों को दिखाया था कि मैं ट्रेंड लाइन से कैसे पैसे बनाया था। तो आप में से बहुत से भाई लोग कमेंट कर रहे थे कि पंकज भाई ट्रेंड लाइन का राज क्या है, ट्रेंड लाइन से पैसा कैसे बना लेते हो आप। तो मैंने सोचा कि भाई आपको Trend Line Draw करके दिखाना ही चाहिए क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको Trend Line Draw करके दिखाने वाला हूँ, वो भी Angel One के चार्ट के ऊपर। Angel One में ही आप बाई और सेल कर सकते हो, रोबो ऑर्डर का फीचर मिलता है यहाँ पर, इंस्टा ऑर्डर का फीचर मिलता है, और यहीं पर आप चार्ट देखकर सब कुछ कर सकते हो। तो इसलिए अगर आपका अभी तक demat account Angel One app के अंदर नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूँ, बिल्कुल फ्री में अकाउंट ओपन हो रहा है, आप Angel One में अपना डीमेट अकाउंट खोल लो। और हाँ दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि अगर आप लोग बिल्कुल फ्री में ऑप्शन ट्रेडिंग सीखना चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो, क्योंकि मैं अपने चैनल पर बिल्कुल फ्री में step by step part wise part करके ऑप्शन ट्रेडिंग सिखा रहा हूं। तो चलिए बिना देरी किए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों अभी मैं आ गया हूं Angel One app के चार्ट पर, और यहाँ पर ये जो चार्ट दिखाई दे रहा है आपको, ये Angel One के चार्ट में मैं इसको ओपन किया हूँ और ये निफ्टी का चार्ट है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर निफ्टी लिखा हुआ है और ये निफ्टी का चार्ट है। और ये जो पर कैंडल दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है, ये जो सभी का सभी कैंडल दिखाई दे रहा है, ये पाँच पाँच मिनट का कैंडल है। यहाँ से मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ कि जो ये एक एक कैंडल स्टिक बना है वो पाँच पाँच मिनट का कैंडल है।
अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि यहाँ पर Trend Line आपको कैसे ड्रॉ करना है। तो Trend Line Draw करने के लिए पाँच मिनट का कैंडल स्टिक सबसे बेहतरीन होता है, इसलिए मैंने यहाँ पर टाइम फ्रेम को पाँच मिनट पर सेट किया हुआ है। तो सबसे पहले ड्रॉ करने के लिए आपको क्या करना होगा, ठीक है, तो यहाँ पर जो टूल्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है, ये टूल्स है जो, इसको आप लोग यूज नहीं करोगे तब तक ऑप्शन ट्रेडिंग में पैसा नहीं बना पाओगे, क्योंकि हर एक टूल का अपना ना अपना कोई काम होता है, ठीक है। जैसे Trend Line का काम होता है, तो Trend Line Draw करने के लिए यहाँ पर जो Trend Line का ऑप्शन आ रहा है तो इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इतना सारा ऑप्शन खुल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारा ऑप्शन है, यहाँ पर Trend Line है, एरो है, रे है, इन्फो लाइन है, एक्सटेंडेड लाइन है, Trend Line है, हॉरिजॉन्टल लाइन है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल रे है। अब इसका मतलब क्या होता है वो चीज़ मैं अभी आपको आगे सभी को ड्रॉ कर करके दिखाऊंगा कि कैसे आप ड्रॉ करके ऑप्शन ट्रेडिंग में पैसा बना सकते हो। दोस्तों सबसे पहले Trend Line Draw करने के लिए आपको इसको थोड़ा सा जूम कर देना है, ठीक है। अगर मार्केट बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं हुआ रहेगा तो आप लोग फाइव मिनट के चार्ट पर इसको Trend Line Draw कर सकते हो। अगर बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे जैसे मार्केट हुआ है तो आपको पंद्रह मिनट का कैंडल स्टिक को सेट करना होगा, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पर बहुत ज़्यादा ऊपर नीचे नहीं हुआ है, इसलिए मैं पाँच मिनट का कैंडल स्टिक सेट कर देता हूँ। इसके बाद दोस्तों कैसे आप ड्रॉ करना है वो देखिए, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ से थोड़ा सा इसको ऊपर कर देता हूँ, ठीक है, Trend Line Draw करने के लिए। तो इसको मैं लाइव मार्केट में ही कल ड्रॉ करके दिखाया था आप लोगों को। तो Trend Line Draw करने के लिए इस वाले आइकन पर क्लिक करना है आपको, और यहाँ पर ऑप्शन आ जा रहा है Trend Line, ठीक है। यहाँ पर Trend Line आ गया है। अब देखो ये जो एरो आया है, ठीक है, ये जो सिंबल आया है, इसको यहाँ पर कांच पर आपको ऐसे मोबाइल की स्क्रीन पर करना है, दाब कर थोड़ा दूर पर लाना है। इसके बाद यहाँ पर एक बिंदु देना है, तो इस प्रकार का ऑप्शन आ जाएगा और यहीं से ऐसे पकड़ना है इसको और ऐसे खींच के यहाँ तक ले जाना है, ठीक है, यहाँ तक आपको ऐसे ले जाना है। तो देखो यहाँ पर ये Trend Line जो है अभी ड्रॉ हो चुका है। अब आपको एक चीज़ बता दूं कि Trend Line Draw करते समय आपको किन किन चीज़ों की ध्यान रखनी चाहिए। जो ये शैडो रहता है, ठीक है, इस कैंडल का बॉडी नहीं, कैंडल का जो शैडो रहता है, शैडो के पास से ही इसको रखना चाहिए, ठीक है, शैडो के पास से रखना चाहिए। अब शैडो क्या होता है मैं आपको जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ। जैसे ये कैंडल स्टिक है, ठीक है, ये जो कैंडल स्टिक है, मैं कैंडल स्टिक के बॉडी पर से नहीं लिया हूँ। यहाँ पर देख सकते हो शैडो के नीचे नीचे से ये Trend Line को ड्रॉ किया जाता है। देखो शैडो के नीचे नीचे से है, कहीं पर भी यहाँ पर जो है इसका शैडो के ऊपर नहीं है, शैडो के नीचे से लेना है, यानी यानी कि बॉडी पर से आपको नहीं लेना है Trend Line को, बॉडी के नीचे लेना है, क्योंकि मार्केट जो होता है वो Trend Line में टच करता है तभी ऊपर जाता है। तो बॉडी टू टच करेगा नहीं, जब भी टच करेगा तो इसका शैडो टच करता है। देखो यहाँ पर भी टच नहीं है, यानी कि ये Trend Line एकदम बेहतरीन तरीके से ऐड हो चुका है।
अब दोस्तों इसके ऊपर से भी एक आपको Trend Line Draw करना है, तो इसके ऊपर से Trend Line Draw करने के लिए आपको इसी पर क्लिक करना होगा। जैसे यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन भी आ जाएगा, यहाँ पर पेंसिल का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो थ्री डॉट आपको दिखाई दे रहा है तो आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है। थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करोगे तो ऐसा ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर इसको Trend Line को लॉक भी कर सकते हो या फिर हाइड कर सकते हो, यहीं से इसको रिमूव भी कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर क्लोन का ऑप्शन है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लोन पर जैसे ही सिलेक्ट सेलेक्ट किया तो यहाँ पर देखो सेट करते ही यहाँ पर एक Trend Line और भी आ गया है, ठीक है। यानी कि अब सीढ़ी के आकार का हो गया है और ये बता रहा है कि Trend Line अब जाएगा तो इससे ऊपर तक मार्केट नहीं जाएगा और इसी Trend Line के जोन में चलेगा। तो थोड़ा सा इसको मैं और नीचे कर देता हूँ, ठीक है। मैं आपको अभी ये मार्केट क्लोज है वहाँ पर करके दिखा रहा हूँ, बाकी इसको मैं जो है वो लाइव मार्केट में कल ड्रॉ किया था, ठीक है। लाइव मार्केट में इसको ड्रॉ किया था और उसी से मैं पैसा बनाया था। तो आप में से बहुत से भाई लोग बोल रहे थे कि पंकज भाई Trend Line आखिर आप कैसे ड्रॉ करते हो, Trend Line की स्ट्रेटजी क्या, क्या है वो बताइए, ठीक है। तो अब एक और यहाँ पर मैं Trend Line आपको ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर भी एक नीचे Trend Line आ रहा था, मैं यहीं पर लगाया था और यहीं पर बाइंग किया था, यहाँ से मेरा प्रॉफिट हुआ था, ठीक है। तो Trend Line एक और ड्रॉ करने के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आप चाहे जितना Trend Line Draw कर सकते हो, ठीक है, वो आपके ऊपर है कि कितना ड्रॉ करना है आपको। तो यहाँ पर देखो फिर से ऐसे क्लिक करना है और यहीं से ऐसे खींच देना है। जैसे यहाँ से खींचोगे तो देखो यहाँ पर एक और Trend Line Draw हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो अब मैं यहाँ से कर देता हूँ और इसी के जोन में मार्केट चल रहा था और यहाँ से जैसे ये वाला कैंडल नीचे आया था तो मैं यहाँ पर एक Trend Line बना दिया था और निफ्टी काफ़ी ज़्यादा गिर चुका था पहले से ही, निफ्टी यहाँ से काफ़ी ज़्यादा गिर चुका था तो और ज़्यादा नहीं गिरता, तो इसलिए मैं यहाँ पर ऐसे Trend Line बनाया था और यहीं से यहाँ पर बाइंग किया था तो मुझे प्रॉफिट हुआ था, ठीक है। अब मैं एक चीज़ और आपको दिखाता हूँ कि पुट साइड में भी आप लोग Trend Line बनाकर ट्रेडिंग कर सकते हो। जैसे यहाँ से कंटिन्यू मार्केट नीचे गिर रहा था, ठीक है, जब कंटिन्यू मार्केट नीचे गिर रहा था तो यहाँ पर भी तो एक Trend Line बन सकता था, तो यहाँ पर भी बहुत से सारे लोग ट्रेडिंग Trend Line बनाए होंगे, ठीक है। तो मैं इधर तो था नहीं कि ट्रेडिंग करता, मैं यहाँ पर आया, यहीं से देखा था, यहीं से मार्केट जा रहा था तो मैं यहाँ से Trend Line बनाया था। बाकी मैं कल नहीं था तो आप लोगों को बताया था वीडियो के अंदर, ठीक है। तो यहाँ से भी आप लोग एक Trend Line ऐसे ड्रॉ कर सकते थे। देखो आपकी कोई ना कोई स्ट्रेटजी जरूर होनी चाहिए, जब जब आप ट्रेडिंग करो तो आपकी कोई ना कोई स्ट्रेटजी जरूर होनी चाहिए, तभी आप प्रॉफिट कर पाओगे। तो देखो यहाँ पर एक Trend Line बना दिया, तो मैं पीछे भी चलकर आपको दिखाता हूँ कि Trend Line का मतलब क्या होता है, क्यों इसको लगाते हैं, ठीक है। तो देखो यार यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, यहाँ पर सपोर्ट रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। अब सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होता है इसको तो आप लोग जानते होंगे, अगर से नहीं जानते हो तो मैं यहाँ पर एक बार बता दे रहा हूँ। ठीक है, तो यहाँ से जहाँ से मार्केट टक, यहाँ पर एक पहले Trend Line Draw करते हैं, उसके बाद पता चलता है कि सपोर्ट कहाँ पर है, कहाँ पर रेजिस्टेंस है। तो देखो यहाँ पर ये जो लाइन है, ठीक है, यहाँ पर मैं ऐसे खींच देता हूँ, इधर खींच देता हूँ और इसको थोड़ा सा इधर बड़ा कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखो ये जो लाइन है, ये यहाँ पर Trend Line ये सपोर्ट का काम करेगा। अब यहाँ पर मैं जो बनाया हूँ तो सपोर्ट का ये पहले सपोर्ट हो गया। अब मैं यहाँ पर एक आपको रेजिस्टेंस बनाकर दिखाता हूँ, ठीक है, उसके बाद आपको समझ में आएगा। तो देखो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लाइन में बना दिया हूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैं इधर आ गया, ठीक है, ध्यान से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा, नहीं फिर कहोगे कि यार पंकज भाई नहीं समझ में आ रहा है, और जब तक आपको समझ में नहीं आएगा तो मेरे बताने का कोई मतलब नहीं निकलेगा। तो यहाँ पर देखो यार, जब जब यहाँ पर मार्केट टकरा रहा है, यहाँ से ऊपर जा रहा है, फिर टकराया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ पर नीचे आया, फिर टकराया, तो ऐसे टकरा टकरा कर ऊपर जाता है। तो सपोर्ट उसे कहते हैं जहाँ से टकरा कर मार्केट ऊपर जाता है उसे सपोर्ट, और जहाँ पर टकरा कर नीचे आता है उस लाइन को बोलते हैं रेजिस्टेंस लाइन, ठीक है। तो ऐसे आप लोग बनाकर चलोगे, कोई ना कोई स्ट्रेटजी बनाकर करोगे Trading, तभी प्रॉफिट होगा। अब मैं एक चीज़ और आपको यहाँ पर दिखाता हूँ, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा पीछे आ जाता हूँ। Trend Line हर एक दिन काम करता है, ठीक है। अब देखो यहाँ से एक Trend Line जा रहा था, फिर नीचे आया था तो यहाँ पर Trend Line आया था, यहाँ पर देखो ऐसे करके गया तो यहाँ पर भी एक आप लोग ड्रॉ कर सकते हो। अभी मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये मैं क्यों ड्रॉ कर रहा हूँ, बस आपको ड्रॉ करने आना चाहिए, बाकी लाइव मार्केट में तो मैं आपको सिखाऊंगा ही कि कैसे आपको Trading करना है। तो देखो यार यहाँ पर एक Trend Line हो गया, ठीक है। तो ये Trend Line जितने अच्छे से आप ड्रॉ कर लोगे उतने ही बढ़िया आपको प्रॉफिट होगा। मान लो Trend Line इसी के जोन पे नीचे इसके नहीं आ रहा था, Trend Line के यहाँ तक आया था, तो यहाँ पर जब टच किया था तो यहाँ पर आपको बाई कर लेना चाहिए। यहाँ पर बाई करने के बाद मार्केट Trend Line के सारे ऊपर निकल जाता है, ठीक है। तो Trend Line ऐसे ही काम करता है।
तो I hope दोस्तों आप लोगों को सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया होगा कि कैसे हम Angel One के चार्ट के ऊपर या फिर किसी भी चार्ट के ऊपर हम लोग Trend Line को ड्रॉ कैसे करते हैं। अगर दोस्तों आपको Trend Line से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, क्वेरी है, कुछ चीज़ आपको नहीं समझ में आ रहा है तो यार कमेंट बॉक्स आप लोग के लिए है, नीचे कमेंट कर देना। मैं आपके हर एक कमेंट को पढ़ता हूं और आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई देता हूं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे ही एक और नए वीडियो में।